हेलो दोस्तों, आप सबी की तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी तो आज हम बात करेंगे बहुत ही इंपोर्टन टॉपिक पर कम्प्यूटर जैसा कि आप लोगों को पता है कि अप मेंस में कम्प्यूटर भी आएगा और ये क्वालिफाइंग है नेचर में मतलब इसके मार्क्स नहीं जुड़ेंगे, आपको ये बस क्वालिफाइं करना रहेगा लेकिन कई वर क्या होता है, हम लोग कम्प्यूटर बहुत चीछ से चला लेते हैं लैप्टॉप्स वगेरा, तो हम सोचते हैं कि क्या है, इजी होगा, क्वालिफाइं तो करना है पांच साथ कोशन ठीक हो जाएंगे, अराम से क्वालिफाइं हो जाएगा ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि कम्प्यूटर की प्रैक्टिकल नोलिज होने में और थियोरिटिकल नोलिज होने में बहुत फरक है वहाँ पर आपको कुछ रमनोलोजी याद करनी होंगी, कुछ नाम रटने होंगी, कुछ वैलिउज याद करनी होंगी तो ये थियोरि तो आपको पढ़नी ही पढ़ेगी, क्वालिफाइ करने के लिए भी देखिया, आपने मार्क्स बहुत अच्छा स्कोर कर लिया तो ये बहुत ही जाद ध्यान देने वाली बात है तो फिर मैंने इदर उदर देखा, तो सभी लोगों ने एक ही बुक सजेस्ट की ये बुक सजेस्ट करी है, बहुत सारे लोगों लेटर्स उल्टे दिखाई दे रहे होंगे मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक डाल दूँगी आप लोगों के लिए अब वहाँ सा देख लेना, दोनों लाइंग्वेज में अवे लेवल है, हिंदी प्लस इंग्लिश पहले थियोरी दे रखी है, फिर कुछ प्रैक्टिस सेट्स दे रखे हैं, उसके बाद प्रिविएस येर क्योशन प्रिविएस येर क्योशन वो जो एससी अपने दूसरे एक्जैम्स में पूछता है, जिसमें कंप्यूटर आता है, जैसे डेली पुलिस इसको बिल्कुल भी हलके में मत लेना, इसकी तैयारी भी जरूरी है, लेगिन क्वालिफाइग तो करना ही है और अगर CPT पोस्ट के लिए शायद cut of higher भी जाएगी, जिसका मतलब सपना inspector बनने का, ISO बनने का, तो इसको अच्छे से पढ़ लेना, और बाकि अगर इससे थ्योरी समझ में ना आए, तो YouTube पे काफिर टीचर्स ने अच्छा content डाला है, राधी का मैं पढ़ा रही है, YouTube पे उनकी 5-6 वीडियो है, अच्छ कर दे, और अगर पहली बार, दूसरी बार, जितनी बार भी अगर चैनल को विजिट कर रहे हो, और सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक पढ़ते रहो